Hello friends, welcome to my channel Rubi Art and Embroidery. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए cartoon type cross stitch patterns लेकर आई हूँ। अगर आप इस पैटर्न्स को Bedsheet के सेंटर में बनाते हैं तो बहुत ही खूबसूरत दिखेंगे और आप चाहें तो इस डिज़ाइन को टेबल कवर या कुशन कवर या फिर वॉल फ्रेम पे भी बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइंस हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक पूरा देखिए और आप इस डिज़ाइन से Bedsheet या वॉल फ्रेम, कुशन कवर ज़रूर बनाइए। अक्सर हम लोग Bedsheet पे बॉर्डर लाइन बनाते हैं और उसके बाद सेंटर में कोई डिज़ाइन बनाते हैं फ्लावर का, या फिर कॉर्नर में भी Flower Design बनाते हैं और फिर सेंटर में भी Flower Design बनाते हैं। तो अगर आप इस तरह से कार्टून टाइप का Bedsheet बनाना चाहते हैं तो आप बॉर्डर लाइन के बाद आप Cornor Flower Design बनाएं और उसके बाद आप सेंटर में इस तरह का दो कार्टून आप बनाएं, बहुत ही खूबसूरत दिखेंगे। अगर आपको Cross Stitch Embroidery आती है तो आपके लिए बेस्ट आइडियाज़ हैं। अगर आप इसमें से कोई भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो वीडियो को रोककर स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप आसानी से क्रॉस काउंट करके बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने भी कार्टून टाइप का Bedsheet बनाया हुआ है। अगर आप उस Bedsheet डिज़ाइन को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, आप वहां से उस Bedsheet को देख सकते हैं और आप बनाना चाहे तो बना सकते हैं। उस Bedsheet का हमने Cornor Flower Design और बॉर्डर लाइन डिज़ाइन बनाने का वीडियो भी अपलोड किया हुआ है, उसका भी वीडियो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां से डिज़ाइन बनाना सीख सकते हैं और बनाना चाहे तो आप बना सकते हैं। और फिर सेंटर में आप इसमें से कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो डिज़ाइन सेंटर में बनाया है वही बनाएं। उस Bedsheet का सेंटर का डिज़ाइन थोड़ा सा घना था तो मैंने सोचा कि मैं इस तरह का आपको वीडियो दे देती हूँ जिससे आप आसानी से बना सकें। अगर मैं उस डिज़ाइन को बना बनाकर बताती तो आपको समझ में नहीं आता।
फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नए वीडियो अपलोड करें तो इसकी सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने सभी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो देखते रहिए हमारी आज की इस वीडियो को और इन्जॉय कीजिए। अगर आप कार्टून टाइप का Bedsheet बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ एक बार मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप मेरे Bedsheet का डिज़ाइन देखिए ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि आप किस तरह से कार्टून टाइप का Bedsheet बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। मैं फिर मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.